पंजाब में एक तो है आड़त प्रथा और दूसरा है वहाँ का गेहूँ इतना घटिया किस्म का है कि कोई खरीदने को तैयार नहीं, कोई पंजाब के नाम से कोई रोटी नहीं खाता गेहूं की, क्योंकि वहाँ पेस्टीसाइड का उपयोग कर करके जहरीली मिट्टी हो गई, जहरीला गेहूं हो गया। और इसलिए समर्थन मूल्य पर अगर खरीदनी होगी तो उनका कोई गेहूं दो हज़ार रुपये में नहीं पूछेगा, जो अभी उन्नीस सौ पचहत्तर है। उनको भड़का दिया कि तुम्हारा समर्थन मूल्य बंद हो जाएगा, तो उनका तो पूरा गेहूँ होता सबसे अधिक पंजाब में होता है। और इसलिए भ्रमित किया गया, जबकि प्रधानमंत्री जी ने भी कहा, हम भी कह रहे हैं, न तो मंडियां बंद होगी न समर्थन मूल्य बंद होगा। समर्थन मूल्य पर छः महीने से लागू हो गया था पाँच जून से, ये तो सुप्रीम कोर्ट के स्टे कारण रुका है, कहीं समर्थन मूल्य बंद नहीं हुआ। समर्थन मूल्य पर बल्कि हम और संख्या बढ़ा रहे हैं। कांग्रेस के राज में तो तेरह कुंटल सरसों खरीद रहे थे, हमने बीस कुंटल प्रति हेक्टर किया। पंद्रह कुंटल चना खरीद रहे थे, हमने बीस किया। एक सीमा थी पच्चीस कुंटल की, वो हटाई। और जून जुलाई में जाकर खरीदते, जब तक अस्सी परसेंट किसान तो होने पौने माह में बेच देता था दो हज़ार रुपये कुंटल कम में।